उड़ीसा का एक बड़ा फेस्टिवल है रज। ये लड़कियों का फेस्टिवल है और इसी दिन बहुत सारे खाना सुंदर सुंदर पकवान बनता है। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आया हूँ उड़ीसा फेमस मुआपिठा। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है चावल। ये पारबॉइल्ड चावल है जिसको उड़ीसा में बोलते हैं उसुना चावल। और मैंने लिया है दो ग्लास ये चावल। इसको अच्छे से साफ करके मैं पानी में भिगो चुका हूँ। ये है वो ग्लास। इसके साथ में मैंने लिया है उसी ग्लास में एक ग्लास उड़द दाल। और उड़द दाल को धो के भी मैं इसे करीबन तीन से चार घंटा अच्छे से दोनों चीज़ को सोक कर लूँगा। ये देखिए सोक हो चुका है दोनों चीज़। तो चलिए इसे अभी मिक्सी में अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं, पूरा ब्लेंड करके। और कोशिश करना पानी का मात्रा बहुत ही कम रखने के लिए। अब देखिए बहुत अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। तो ज़्यादा हो गया था, एक पतीले में मैं इसे निकाल के ओवरनाइट के लिए इसे रेस्ट के लिए छोड़ दिया हूँ। नेक्स्ट डे मैं स्टफिंग तैयार करूंगा, जिसके लिए मैंने ग्रेटेड कोकोनट लिया है और इसमें मैं ऐड करूंगा मसाले, जिसमें है अदरक, थोड़ा सा काली मिर्च और हरी इलायची। अच्छे से कूट के मसाले में ऐड करने वाला हूँ। अब मैंने लिया है यहाँ पे एक कटोरी गुड़। गुड़ को अच्छे से मिला दूंगा और इसमें ऐड करूंगा बनाया हुआ मसाला। मसाला को अच्छे से मिला दूंगा और देखिए हमारा मसाला भी तैयार। ओवरनाइट के रेस्ट के बाद हमारा बैटर सही से फूल चुका है। इसमें ऐड करूंगा स्वाद के अनुसार नमक और मिला दूंगा। यहाँ पे लिया है मैं छन्नी और इसमें एक साफ वाले कपड़े को ऐड करूंगा। इडली मेकर में पानी बिठा चुका हूँ गर्म होने के लिए और ये छन्नी को भी अभी इडली मेकर के ऊपर रख लूँगा। बनाया हुआ बैटर को एक लेयर दूंगा और एक चम्मच के मदद से स्प्रेड करूंगा और बनाया हुआ मसाले को भी यानी कि स्टफिंग को इसके ऊपर भर भर के हमें देना है, जैसे कि स्वाद उभर के आए। और बाकी बैटर को इसके ऊपर दूसरा लेयर दूंगा और ढक्कन दे के 20 मिनट स्टीम के लिए छोड़ दूंगा। 20 मिनट हो चुका है। मैंने लिया है एक टूथपिक। टूथपिक के मदद से इसे ऐसे डीप करूंगा और देखूंगा। आप भी देख लीजिए कि पूरा क्लीन आया है, मतलब ये सही से पक चुका है। तो एक प्लेट में निकाल दूंगा और थोड़ा टाइम ठंडा कर लूंगा। ठंडा होने के बाद ये कपड़े को आराम से निकाल दूंगा। यकीन मानिए दोस्त, जैसा दिख रहा है स्वाद से भी सौ गुना बेहतर था। इसे अच्छे से काट के अभी मैं सर्व करूंगा। सबसे अहम बात, ये बहुत हेल्दी है, सुपर टेस्टी है और तेल का एक बूंद भी नहीं गया है इसमें और कोई तामझाम नहीं है इसको बनाने के लिए, बहुत ही आसान है। तो देरी किस बात की, इसी रोजों को सेलिब्रेट कीजिए ऐसा वाला मुआपिठा बना के। और आपको कैसे लगा मुझे कमेंट करने के लिए मत भूलना। इसीलिए तो बोलते हैं रजो मौज।